नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है विवेक भारत वाच आप देख रहे हैं हमारे चैनल टेक्नलोजी विद विवेक जहां मैं मोबाइल और कम्प्यूटर टेक्नलोजी से जुड़े हुए काफी सारे वीडियो से लेकर आता रहता हूँ अगर आप हमारे चैनल पर नए है और आपने हमारे चैनल को सब्सकाइब नहीं किया है आप हमारे चैनल को सब्सकाइब कर सकते हैं सब्सक्राइब करते वक्त ब喜歡 को जबूर पैस कीजिएगा ताकि आपको अमारे latest वीडियो notification जल से जल मिल सकें आईयो दोस्तोůाज का वीडियो शुरू करते हैं। जैसा कि हम एक सीरीज लेकर आये हैं प्रोग्रामिज एप जो प्रोग्रामिक वेफ साइट है और दोस्तो यह किसी भी सीरत में जो है कोई भी प्रमोटेड वीडियो नहीं है क्योंकि यह applications बहुत अच्छे हैं हमारे students को viewers को काफी जादा काम आ सकते हैं उनके लिए हमने यह series बनाई है यह आप देख सकते हैं last जो मैंने app का वीडियो बनाया था best mobile app for c language यह program is app का जो है काफी अच्छा हम कह सकते हैं एक नया उन्होंने तरीका निकाला है यहाँ पर आप प्ले स्टोर पर प्ले स्टोर पर जाने के बाद आपको यह program is app लिखना है program is app लिखने के बाद आप यह देख पा रहे हैं जो उपर देख रहा है learn c++ program is education आप जो है इसको यहां से इंस्टॉल करेंगे हमने इंस्टॉल कर लिया है और आप email id से या अपने credentials बना कर यहां पर login कर सकते हैं यह देखिए दोस्तों हमने यहां पर हमारी email id से login किया हुआ है आप यहां पर आपकी जर्नी को स्टार्ट करने के लिए start c++ course आप यहां lesson by lesson चल सकते हैं नीचे आपको धेरो examples दिये हुए हैं यहां आप home के पास जब tap में क्लिक करेंगे दोस्तों तो यह देखि हुआ है इसी क्रम में दोस्तों यह आपको examples दिख रहे हैं और सबस्ची बात यह है दोस्तों की इस directory में जो है आपको काफी सारे examples जो है दिखाए गए हैं जो की आप यहां से सीख सकते हैं और दोस्तों काफी अच्छा है यह देखिए यह जो छटे नंबर का आपको program दिख यहां आप next करेंगे यह इसका program code है हम यहां पर character integer और double का size पता कर रहे हैं और जैसे ही आप यहां पर run कराएंगे दोस्तों तो देखिए output में connect होके यह run हो गया है character का size क्या होता है integer का और double का आप जैसे ही next करेंगे दोस्तों तो यहां पर इसका explanation भी दिया जाएगा और इ इसी तरह से दोस्तों आप यह पूरा जो है सीख सकते हैं और काफी अच्छी यह चीज है यहां पर आप देख रहे हैं आपको directory तक दिखाये जा रहा है यह compiler दे रखा है दोस्तों अगर आपको खुच से अलग से कोई program C++ का बनाना है और आपके पास computer नहीं है या कोई other application न examples हो यहां पर easily save हो जाएगे और आपने जो try pro के पास आपको दिख रहा है यह इस तरीके से हम अपनी email id को login कर लेते हैं यह जो दोस्तों general settings दी हुई है आप इस application को share भी कर सकते हैं काफी अच्छा application है compact छोटा application है लेकिन काफी कमाल का application है और यहां पर आपको जो है ऐसे examples और C++ को अच्छे से हम कह सकते हैं सीखने का एक जरिया मिल सकता है यहां जितनी coding दे रखी है इतनी coding भी अगर आप कर लेंगे तो आपको C++ का basic और advanced देखने के लिए मिल जाएगा और जैसे ही दोस्तों हमें इन programs के logics की आदत हो जाती है तो programming हम दीरे दीरे अपने label पर भ कीजिए subscribe कीजिए like कीजिए comment कीजिए अपने दोस्तों को भी आप यह वीडियो बता सकते हैं हमारा चैनल भी शेयर कर सकते हैं दोस्तों मेरा नाम है